अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज का मेरा वीडियो है what to pack for Hajj. तो हज के लिए हमें क्या पैक करना चाहिए? यहाँ पे इंपॉर्टेंट लगेज है। सबसे पहले तो मैंने लगेज में लिया है चेक इन बैग, जो ये नॉर्मल जो साइज़ आता है जिसमें 23 three के जीज़ अलाउ होते हैं वो वाला है, और साथ में जो है कैरी ऑन बैग है। और इसके अलावा आपको रखना है यहाँ पे आपके जो हिजाब होते हैं, स्कार्फ, आप जितने चाहें आप उतने रख सकते हो। और ये कोशिश करें कि डार्क मत रखें, आप लाइट रखें, क्योंकि अभी तो मैंने सुना है कि वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया है, 50 टू 55 डिग्रीज जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए मैंने थोड़े जो है ड्रेसेस रखे हैं, लॉन वाले, स्पेशली लॉन वाले, उसके पजामे जो है वो, और ये जो दूसरे है जो लाइट वेट के होते हैं, लाइट कपड़े के जो होते हैं वो मैंने रखा है यहाँ पे। और ये पावर बैंक रखा है, ख़ास तौर पे फुट मास्क रखा है क्योंकि आपको चलना बहुत होता है तो उसके लिए आपके फुट को थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा। और इसके अलावा मैंने रखे हैं तीन से चार अभाएँ, और अभाएँ मेरे थोड़े डार्क कलर्स के हैं, थोड़े लाइट कलर्स के हैं, इवन ब्लैक कलर का भी है। यहाँ पे जो है पाउच है जो हज के पाँच दिन में काम आएगा, साथ में अम्ब्रेला है। और यहाँ पे मैंने थोड़े रखे हैं बार्स, इसकी ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी लेकिन फिर भी आप रख लें एहतियातन तौर पे। इसके अलावा थोड़े से हॉल्स है, ईयरबड्स है, बैंडेज है और पॉकेट फ़ैन है। यहाँ पे मैंने रनर्स शूज़ भी रखे हैं साथ में। ये जो है लिक्विड आईवी है, ये साथ में जो है नाइसिल रखा है, नाइसिल बहुत अच्छा होता है तो आप ज़रूर रखें। ये नाइसिल पाउडर है ये, और ये जो है फेस वॉश है और टूथपेस्ट है यहाँ पे। और टूथपेस्ट तो आप हज के दौरान आप सेंटेड नहीं यूज़ कर सकते, लेकिन उसके अलावा आप यूज़ कर सकते हो। और थोड़े से टैबलेट्स है यहाँ पे, टूथब्रश है और साथ में जो है फेशियल क्रीम। आप ये ख्याल ज़रूर रखें कि हज के दौरान आपको कोई भी सेंटेड चीज़ें नहीं यूज़ करनी है। यहाँ पे देखिए हेयर ब्रश है, सीज़र है, आप नेल कटर भी ज़रूर रखें, साथ में स्क्रंची रखें और आप हेयर टाई करने के लिए अपने रबर बैंड्स रखें और हेड कैप ज़रूर रखें आप साथ में। मैंने थोड़े से जिपलॉक बैग्स भी रखे हैं और ग्लव्स रखे हैं यहाँ पे यूज़ एंड थ्रो के, और साथ में आई मास्क है। और यहाँ पे मैंने फोर टू फाइव जो है हिजाब कैप्स रखे हैं, जो कलरफुल है, थोड़े से डार्क कलर्स है, थोड़े से लाइट कलर्स है। यहाँ पे मैंने वाइप्स लिए हैं, सेंसिटिव वाइप्स लिए हैं आप, फेशियल वाइप्स, क्योंकि इसमें अनसेंटेड होते हैं ये अगर आप सेंसिटिव लें तो। और ये पॉकेट टिश्यूज़ है, साथ में अडेप्टर है। यहाँ पे फेस सोप भी है, आप शैम्पूज़ रखें, कंडीशनर रखें जो कि अनसेंटेड हो और आपको वहाँ पे इजीली मिल जाते हैं, तो मैं यहाँ से ये नहीं लेकर जाऊँगी। और यहाँ पे देखिए मास्क आप ज़रूर रखें क्योंकि बहुत ज़्यादा तादाद में लोग होते हैं वहाँ पे, तो आप अपने एहतियात खुद करें, मास्क ज़रूर रखें। और इसके अलावा आपके जो अंडरगारमेंट्स होते हैं वो रख लें आप, ये बैकपैक रख लें जो मीना मुज़दलिफ़ा हज के टाइम पे ज़रूरी होगा आपको। और इसके अलावा सनस्क्रीन तो मस्ट है, एक सैंडल भी मैंने रख ली है साथ में। और ये जो है आप अगर आपको टैबलेट्स पे लेना है तो इसके लिए बहुत अच्छा होता है। सनस्क्रीन भी ज़रूर रखें आप और सन ग्लासेस भी रखें और आपका जो एक पर्स होता है नॉर्मल पर्स वो रखें आप। और इसके अलावा आप क्रॉस बॉडी बैग जो होता है वो रखें। ये तो नॉर्मल पर्स तो हम जब यहाँ से ट्रैवल करेंगे उसके लिए हमारे लिए सही है।
और साथ में थोड़े से पैड्स रख लें आप, यानी कि अपनी ज़रूरत के हिसाब से। और उसके अलावा सॉक्स जो है ये रख लें। इसके अलावा आप रखिए एयर प्लग्स भी। अच्छा, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है वो कुरान शरीफ भी लेकर जा रहे हैं, लेकिन मैं पर्सनली अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं नहीं लेके जाऊंगी, क्योंकि उसके लिए ना आपको बहुत ज़्यादा एहतराम करना पड़ेगा उसका, और बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस भी होगा कि आपको पता नहीं कि आप कौन से कौन से प्लेसेस पे जा रहे हो, कैसी जगह पे जा रहे हो, आप साथ में आपके कुरान शरीफ होगी। तो बेटर ये करें कि आप मत लेके जाएँ, क्योंकि वहाँ पे जगह जगह पे कुरान शरीफ अवेलेबल होती है। यहाँ तक कि मीना में भी, मीना अरफात में जो आपके ख़ैमे हैं, आपके कैंप्स है, वहाँ पे भी कुरान शरीफ अवेलेबल होती है। तो आप यही एहतियात करें कि आप ना नहीं लेकर जाएँ। अगेन फिर ये आपका पर्सनल है, अगर आप लेके जाना है तो लेके जा सकते हो। इंशाअल्लाह ये सारा सामान मैं हज के लिए पैक करूँगी। और इसके अलावा आपको मैंने यहाँ पे अभी बताया नहीं है कि आप जो स्कार्फ के पिन्स होते हैं आप वो भी आप साथ में रख लें, और उसके अलावा आप जो भी ऐड करना है चाहे आप वो ऐड कर सकते हो, या फिर आप मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएं कि आपने बहुत ज़्यादा पैक किया है, आप कम कर लें। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि आप सामान जितना कम लेकर जाएँ उतना आपका सफ़र बहुत अच्छा होगा, आसान होगा। और मैंने देखा है बहुत सारे वीडियोस आजकल आ रहे हैं, लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहे हैं और सवाल उनसे पूछ रहे हैं कि भाई हम ये भी ऐड कर लें या हम ये ऐड ना करें, ये बहुत ज़्यादा है, हम ये भी बहुत ज़्यादा लोग पैनिक हो रहे हैं, ओवरवेलमिंग हो जा रहे हैं सारे इन्फॉर्मेशंस लेके। तो आप यही कोशिश करें, आपको जो समझ में आ रहा है वो रखें। अल्हम्दुलिल्लाह आप ऐसी जगह जा रहे हो कि जहाँ पे आपको हर चीज़ अवेलेबल होगी, तो आप अगर यहाँ से कुछ नहीं लेके जा रहे तो आप वहाँ से ज़रूर लें। और यहाँ पे देखिए मैं थोड़े जो है मैंने सिर्फ दो तीन अबाए रखे हैं मेरे, जिसमें मैंने आपको बताया कि डार्क कलर्स हैं, तो मैं इंशाल्लाह वहाँ पे जाके एक अबाया लूँगी। और मेरे husband ने जो है वो उन्होंने एक ही एहराम रखा है, तो वो वहाँ पर जाके एहराम लेंगे। और जैसा मैंने आपको बताया कि मैं जो शैम्पू है, अनसेंटेड शैम्पू, सोप और जो भी कंडीशनर या जो भी मुझे चीज़ें लेनी है, टूथब्रश हो गया अनसेंटेड, ये सारा कुछ, सॉरी टूथपेस्ट हो गया अनसेंटेड, ये सारा कुछ मैं वहाँ से लूँगी। तो आप पैनिक मत हो, आप ज़्यादा स्ट्रेस मत लें, क्योंकि हम ऐसी जगह नहीं जा रहे हैं कि जहाँ पे आपको कुछ अवेलेबल नहीं है, कुछ नहीं मिलता, तो वहाँ पे सब कुछ मिलता है, तो आप उस हिसाब से ख्याल रखें। अच्छा, यहाँ पे जो मैंने बार्स रखे हैं, आपको बार्स भी रखने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने बहुत सारे वीडियोस में ये भी देखा है कि लोग कह रहे हैं कि वाटर बॉटल आप मस्ट रखें, आप वो भी रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे हर जगह हुजाज के लिए उन्होंने वाटर बॉटल रोड पे, यानी लोग ठहरे हुए होते हैं, वो पानी जो है वो सप्लाई कर रहे हैं, वो उन लोग को हुजाज को दे रहे हैं वो पानी, और उसके अलावा जूसेस प्रोवाइड कर रहे हैं, वो बहुत सारे स्नैक्स कर रहे हैं। और आप मीना में, अरफात में, मदीना में हर जगह फूड की सर्विस अवेलेबल है, ऐसा नहीं कि आप भूखे रहेंगे, तो ऐसा नहीं होगा, आपको बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल होगी वहाँ पे। तो आप ये भी अगर नहीं रखना चाहते तो आप मत रखिए, आप फिर रखना चाहते तो आप रखें, it's up to you. क्योंकि मुझे पता नहीं है कि एशियन कंट्रीज से जो आ रहे हैं उनके लिए भी ये, ये सारे कुछ तो सबके लिए है, लेकिन थोड़ा सा मेरे ख्याल से आगे पीछे तो होता है।
तो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका यूके से अलग होता है उनका और एशियन कंट्रीज़ से शायद थोड़ा बहुत डिफरेंट होगा, लेकिन अगर आप रखना चाहते तो आप रख लें, it's totally up to you, अगर आप रखना चाहते तो रख लें। और ये भी आपसे शेयर करना था कि आप वहाँ पे जो उनका नेटवर्क होता है, सिम जो भी सिम होती है, जो भी सर्विस प्रोवाइडर है, आप अभी से कोशिश यही करें कि आप सारा कुछ इन्फॉर्मेशन ले लें, या फिर आजकल ऐसा हो गया कि सारा कुछ ऑनलाइन से होता है, आप ऑनलाइन से भी सारी चीज़ें ले सकते हो, तो आप ऑनलाइन से वो जो है उनकी सिम ले लें या फिर उनका पैकेज ले लें। और आप अगर husband wife जा रहे हो तो आप दोनों लाजमी रखें, क्योंकि वहाँ पे गुम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, आप लॉस्ट हो जा सकते हो वहाँ पे। वैसे तो आ, मैंने उम्रे काफ़ी किए हैं माशाल्लाह से, लेकिन ये मेरा पहला हज है और हज और उम्रे में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। ये मेरा फ़र्स्ट हज है, इंशाल्लाह मुझे एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह मैं आयबा से आपसे एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करूँगी कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा था। मैंने जो पैकिंग की है हज के दौरान, जो पाँच दिन की पैकिंग की है और ये टोटल पूरी हज पे जाने की पैकिंग की है, तो ये मैंने सही की है या नहीं, मैं सब आपसे शेयर करूँगी। आप लोग से ये इल्तिजा है कि बस आप हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला हमारा सफ़र आसान फ़रमाए, हमारा हज कबूल फ़रमाए। बस अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा हज कबूल फ़रमाए, हमारा हज का सफ़र आसान फ़रमाए, हमारी दुआएं, हमारी इबादतें, हमारी तौबा कबूल फ़रमाए। अल्लाह ताला से बस यही दुआ है कि अल्लाह ताला हर मोमिन को अपने घर आने की दावत ज़रूर दे, हर उम्मत मोहम्मदी को हज नसीब फ़रमाए। अल्लाह ताला अपने घर के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े मुबारक का भी दीदार हम सबको नसीब फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। बस मेरा आज का वीडियो यही था, बस आपको थोड़ा सा एक शॉर्ट आइडिया देने का था कि आपको हज के लिए क्या पैक करना है। तो इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। और आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी लाजमी कर दें। फिर मिलते हैं, टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।